So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे गूगल के अपकमिंग स्मार्टफोन की, जो कि AI benchmark site पर देखा गया है। जी हाँ दोस्तों, गूगल काम कर रहा है अपने मिड रेंज सेगमेंट के एक और नए स्मार्टफोन पर, जो कि होने वाला है Google Pixel 5। इस फोन के बारे में दोस्तों काफ़ी टाइम से लीक्स एंड रूमर्स निकल कर आ रहे हैं और फाइनली ये AI benchmark site पर देखा गया है, जहाँ से इसके काफ़ी स्पेक्स लीक हुए हैं, जिसके बारे में इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं। साथ ही बात करेंगे इसके प्राइस एंड लॉन्च डेट की। तो दोस्तों स्वागत है आपका techroj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे टेक वीडियोज मिलती रहें। सो दोस्तों, जिन स्मार्टफोन्स यूजर्स को एक प्योर एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस चाहिए उनके लिए गूगल के स्मार्टफोन्स एक बेस्ट ऑप्शन हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना केवल आपको प्योर एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, बल्कि यहाँ पर आपको गूगल कैमरे का भी बेस्ट सपोर्ट देखने को मिलता है। तो जल्दी से दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं Google Pixel 5 की सभी डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें इस फोन की डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच की OLED display देखने को मिलने वाली है। ये फुल HD resolution के साथ में आने वाली डिस्प्ले है, जहाँ पर आपको HDR का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। इस बार दोस्तों इन्होंने इंप्रूवमेंट किया है इसकी डिजाइन में और यहाँ पर आपको पंच होल का डिजाइन देखने को मिलता है इसकी डिस्प्ले पर। तो ये बेस्ट स्मार्टफोन है गूगल की तरफ से डिस्प्ले के मामले में और यहाँ पर आपको वो बैड लुकिंग का नॉच दिखाई नहीं देगा। इसके साथ ही दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस फोन के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आपको Snapdragon 765G chipset देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा टाइटेनियम सिक्योरिटी चिप को भी यहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है, तो डेफिनेटली आपको सिक्योरिटी के मामले में ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा होने वाला है। अगर आप अपने स्मार्टफोन की सिक्योरिटी को लेकर कंसर्न रहते हैं तो ये फ़ोन आपके लिए नेक्स्ट चॉइस हो सकता है। Snapdragon 765G chipset के साथ ही दोस्तों 8GB का रैम देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको 128GB internal storage देखने को मिलती है। आप सबको पता होगा दोस्तों कि एप्पल की तरह गूगल भी अपने स्मार्टफोन्स में कैमरे का काफ़ी अच्छा इंप्लीमेंट करता है और आपको एक अच्छी कैमरा क्वालिटी इसके सभी स्मार्टफोन्स में देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है दोस्तों, जिसमें आपको 16 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा एंड 60 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 12 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिल जाएगा, जो कि LED flash के साथ में आता है। तो यहाँ पर दोस्तों काफी कमाल की कैमरा क्वालिटी आपको देखने को मिलने वाली है, same as Apple and iPhone। यहाँ पर दोस्तों आपको 4K video recording का भी सपोर्ट देखने को मिलता है 60 FPS पर। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें इसके फ्रंट कैमरे की, तो यहाँ पर आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जिससे आप काफी अच्छी सेल्फीज एंड वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों इसकी और डिटेल्स की, तो यहाँ पर आपको 3500 mAh की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि 18 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आती है। बैटरी के मामले में यहाँ पर डेफिनेटली थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हो सकता था और अगर 4000 mAh तक की बैटरी यहाँ पर प्रोवाइड करा देते तो ये स्मार्टफोन और भी अच्छा हो सकता था। इसके साथ ही दोस्तों 3.5 mm का ऑडियो जैक आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट इन डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि आपको पिक्सल 4a में देखने को नहीं मिला था। अब बात करते हैं दोस्तों इस फोन की लॉन्च की, तो गूगल ने अभी तक के सभी अपने पिक्सल सीरीज के स्मार्टफोन्स को अक्टूबर में लॉन्च किया है। तो ऐसा एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि गूगल अपने पिक्सल 4a और पिक्सल 5 को एक साथ अक्टूबर में लॉन्च कर सकता है। अगर दोस्तों बात करते हैं इस फोन की प्राइस की, तो ये स्मार्टफोन आपको 60 से 70 हज़ार के बीच में देखने को मिल सकता है। तो ये स्मार्टफोन दोस्तों हर कस्टमर के लिए नहीं बना है, ये स्मार्टफोन बना है दोस्तों उन कस्टमर्स के लिए जिनको प्योर एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस चाहिए, हाई सिक्योरिटी और गूगल कैमरे के साथ में। सो गाइस, ये थी सारी डिटेल Google Pixel 5 के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इसको लेना पसंद करेंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट हो तो आप लिख सकते हैं। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको टेक वीडियोज मिलते रहें। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।